Hello बच्चों, welcome back to the channel. आप लोगों का स्वागत है और आज हमारे इस चैप्टर की आखिरी लेक्चर है जिसमें हम एडवांटेज एंड लिमिटेशन करके चैप्टर को क्लोज कर देंगे। तो I hope आपको पूरा चैप्टर अच्छे से समझ आ गया हो। फिर भी अगर कोई परेशानी होती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपको डाउट सेशन के लिए भी एक अलग से लेक्चर डाल दूंगा, जो भी आपके डाउट्स होंगे उस चीज़ों को लेकर। आज जो हम क्वेश्चन करने वाले हैं, बात करते हैं उस पर। पहला आपका एडवांटेज ऑफ अकाउंटिंग। अकाउंट बनाने के क्या फायदे हैं? अकाउंटिंग आप कर रहे हो, एक अकाउंटेंट को आपने रखा है, उसको एक स्पेस दिया है, उसको पैसा भी देते हो, महीने का सैलरी भी देते हो, क्या फायदा आपको इन सारी चीज़ों का? इतना खर्चा करने का, इतना टेंशन लेने का क्या फायदा है? तो वो फायदा देखेंगे अब आप कि क्या फायदा है अकाउंटिंग का। तो देखो, सबसे पहला फायदा है providing information about financial performance. अगर आप अकाउंटिंग बना के रखते हो तो सबसे पहले आपको अपने बिजनेस के बारे में इंफॉर्मेशन होती है कि आपके बिजनेस का क्या ग्रोथ है, कितना प्रॉफिट है, क्या लॉस है। देखो तो लिखा है accounting help in providing information about the financial performance that is net result of business activities and accounting period. बताइए कि अकाउंटिंग पीरियड में बिजनेस की क्या क्या एक्टिविटीज हुई है, कितना क्लोजिंग स्टॉक है, कितना प्रॉफिट, मतलब इंफॉर्मेशन अबाउट your business. आपको अपने बिजनेस की सारी इंफॉर्मेशन आपके पास होगी। तो फर्स्ट बेनिफिट तो ये हो गया। सेकंड है, आगे बढ़ते हैं और बहुत सारे मैंने लिखे हैं यहाँ पे। सेकंड की बात करते हैं, बहुत आसान सा टॉपिक है, आराम से समझ में आएगा आपको। प्रोवाइडिंग असिस्टेंट टू मैनेजमेंट, क्या मतलब है? असिस्टिंग टू मैनेजमेंट का मतलब मैनेजमेंट को हेल्प करना। देखो मैनेजमेंट कौन होता है? मैनेजमेंट का काम होता है डिसीजंस मेकिंग का, और डिसीजंस के लिए क्या चाहिए उसको? इन्फॉर्मेशन। और इन्फॉर्मेशन कब मिलेगी? जब आपने अकाउंटिंग बनाई होगी। जैसे एग्जांपल एक स्टोरी दे समझाता हूँ। सपोज करो मैनेजमेंट को एक डिसीजन लेना है आगे के लिए कि ऑर्डर दे या ना दे, तो उसके लिए तो ये पता होना चाहिए ना कि प्रोडक्ट की क्वांटिटी कितनी बिक रही है और कितना क्वांटिटी बचा हुआ है, एवरेज सेल क्या है। ये सारी चीज़ों को इवेल्युएट करने के बाद तो आप ऑर्डर देखोगे कि कितना ऑर्डर दे। तो ये सब इन्फॉर्मेशन कब होगी? जब आपने अकाउंटिंग बनाई होगी तो आप देख पाओगे कि इतना क्वांटिटी बचा हुआ है, महीने में इतना सेल होता है, तो हमें इतनी रिक्वायरमेंट होगी, इस हिसाब से हम ऑर्डर देंगे। तो वही ऐसे बहुत सारे काम होते हैं जहाँ पे डिसीजंस के लिए इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है, और इन्फॉर्मेशन कौन देगा? Financial statement. तो अकाउंटिंग बनाने का ये फायदा होता है कि आप मैनेजमेंट को असिस्ट प्रोवाइड कर सकते हो, उनको जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए प्रोवाइड कर दोगे तो वो अच्छे से डिसीजंस ले पाएंगे, प्लानिंग कर पाएंगे, कंट्रोलिंग कर पाएंगे। तो मैनेजमेंट का बहुत सारे काम होते हैं। क्लियर वर्ड। अगला, फैसिलिटी कंपैरेटिव स्टडी। एक फायदा अकाउंटिंग बनाने का यह भी होता है कि आप अपने आप को खुद से और किसी दूसरे फर्म से कंपेयर कर सकते हो। खुद से कंपेयर करना इंट्रा फर्म कंपेरिजन, और किसी दूसरे से इंटर फर्म। तो हम जब खुद को अपने पास्ट ईयर से कंपेयर करते हैं that is intra firm comparison, और जब हम खुद को किसी दूसरे से कंपेयर करते हैं that is inter firm. देखो यहाँ लिखा है it facility intra firm comparison that is comparison of financial performance of an enterprise in two or more accounting. मतलब खुद को हमने पिछले दो चार साल से कंपेयर कर दिया इंट्रा फर्म, किसी दूसरे से किया another interfirm. तो एक फायदा यह भी है कि आप कंपेयर कर सकते हो, अपने आप को कंपेयर करोगे तो एनालाइज करो, एनालाइज करोगे तो इंप्रूव करोगे। अगला देखो क्या है, रिप्लेस मेमोरी। रिप्लेस मेमोरी का मतलब क्या है कि जब सारी चीज़ें अकाउंट्स में लिखी रहती है तो सारी चीज़ें आपको पता होती है, कुछ भी आप भूल नहीं सकते, कोई भी इम्बल चोरी होने का, नुकसान होने का कपड़ा, क्योंकि हर हर चीज़ का आपके पास रिकॉर्ड है। देखो क्या, accounting help in maintaining systematic record of the business which may be refers from the time to time, thus accounting eliminate the need to remember remember the transaction. मतलब कोई दिक्कत नहीं, सब कुछ टाइम टू टाइम रहता है तो चीज़ें याद रहती है, कुछ गायब वायब नहीं हो सकता आपका। आगे बढ़ते और बस सारे थे। अगला क्या है, help in settlement of tax liability. देखो सीधी सी बात है, जब तक आप अपना अकाउंटिंग नहीं बनाओगे तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपको कितना प्रॉफिट लॉस है, और जब प्रॉफिट ही लॉस पता नहीं चलेगा तो आपकी टैक्स लायबिलिटीज कितने कैसे पता चलेगा। तो एक हमारा अकाउंटिंग बनाने का ये भी बेनिफिट होता है कि हमें पता रहता है कि हमें इतना प्रॉफिट हुआ भाई, इतना टैक्स देना है। टैक्स लायबिलिटीज के सेटलमेंट के लिए भी हम अपना अकाउंटिंग बना के रखते हैं। अगला, हेल्प इन रेजिंग लोन। आपको लोन चाहिए, बैंक के पास गए, भैया हमको लोन चाहिए, बैंक क्या आपकी शकल मेरी शकल देख के लोन देगा? मेरे को लोन चाहिए, मैं जाऊंगा बैंक के, मेरे को लोन चाहिए, देखेगा शकल अच्छा, अच्छे लग रहे हो, चलो पाँच लाख का लोन। ऐसा करता है क्या बैंक? कभी नहीं। बैंक बोलेगा किस चीज़ का बिजनेस आपका, तो बताऊंगा मेरा इस चीज़ का बिजनेस है, दिखाओ फाइनेंस आपके बिजनेस की पोजीशन कैसी है। तो चाहिए होगा अकाउंटिंग, यानी भाई मेरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट। फिर वो मेरे अकाउंटिंग को देखे, अरे यार बहुत बढ़िया बिजनेस है, इतना ग्रोथ कर रहा है, इतना प्रॉफिट है, इतना सेल है, इतनी रेवेन्यू है, लो दस लाख का लोन, लो पचास लाख का लोन, लो पाँच करोड़ का loan, depend on your business size. तो मतलब क्या है कि अकाउंटिंग बनाने का आपको ये ये भी बेनिफिट होता है कि अगर आपको लोन चाहिए होगा तो आप अकाउंटिंग की अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिखा के आप बैंक से लोन ले सकते हो, तो एक ये भी बेनिफिट आपका। अगला, एविडेंस इन कोर्ट, मतलब कोई ऐसी केस, कोई ऐसी सिचुएशन फंस गई जहां पे आपको अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट बैंक को मतलब कोर्ट में दिखाना पड़े, तो ये आपका एक एविडेंस का काम भी करता है कोर्ट के अंदर, तो एक ये भी बेनिफिट आपका। Help in sale of business, कल को आप अपना बिजनेस बेचने चले गए तो बेचोगे तो आपको अपनी चीजें बतानी पड़ेगी, मेरे पास ये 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 सब है, तो कैसे पता चलेगा? अकाउंटिंग से। तो एक ये भी होता है आपके help in selling of business, business को सेल करने के लिए। हेल्प इन डिसीजन मेकिंग, अगर आप कोई डिसीजन ले रहे हो, सीधी बात है, अगर डिसीजन ले रहे हो तो इन्फॉर्मेशन चाहिए, इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलेगी? अकाउंटिंग से। तो ये आपको डिसीजन मेकिंग में भी हेल्प करता है। तो ये सब आपके इसके बेनिफिट थे। I hope आपको समझ हो। देखो सिंपल सिंपल है, क्या क्या पहला देखो, पहला हमने समझा क्या कि आपको अपने बिजनेस की इन्फॉर्मेशन होती है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट को हेल्प करता है, कंपेयर स्टडी आप कंपेयर कर सकते हो, रिप्लेस मेमोरी चीज़ों को याद कराता रहता है, सेटलमेंट टैक्स लायबिलिटी सेटल कर सकते हो, फंड लोन ले सकते हो बैंक से, कोर्ट में एविडेंस का काम कर रहा है, सेल ऑफ बिजनेस और डिसीजन मेकिंग। ये सारे देखो नौ पॉइंट पे नौ नंबर का तो नहीं आएगा, तीन नंबर में आएगा तो कोई भी आप तीन पॉइंट लिख के उसको एक्सप्लेन कर सकते हो। तीन नंबर में क्वेश्चन आता है एडवांटेज का, ऐसी तीन नंबर में लिमिटेशन का भी आता है, तो एक लिमिटेशन भी देख लेते हैं, क्योंकि हर चीज़ के अगर फायदे हैं तो कमियां भी है।
कमियां, लिमिटेशंस, क्या क्या कमियां है अकाउंटिंग के अंदर, कौन से अकाउंटिंग, financial accounting के अंदर, हम financial accounting पढ़ रहे हैं ना, तो क्या क्या इसकी लिमिटेशंस है, क्या क्या इसके अंदर कमियां, उनकी बात करेंगे। तो देखो सबसे पहला है accounting is not fully exact. क्यों नहीं है? तो देखो अकाउंटिंग जो बनता है ना वो एविडेंस और वाउचर्स के बेस पे बनता है, रियल फैक्ट जानने नहीं जाते हैं। That's why it is not fully exact. जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, सपोज करो मैंने अपने अपने स्टाफ को बोला जाओ भाई साहब बाहर से ना कैलकुलेटर खरीद लेना, तो वो दो सौ का कैलकुलेटर खरीद के लाया और ढाई सौ का बिल बना के लाया। अकाउंटेंट को ढाई सौ का बिल मिला, उसने ढाई सौ लिख दिया। क्या अकाउंटेंट या मालिक जाएगा रियल फैक्ट देखने? गया एक एक वर्कर गया सामान के लिए, ट्रांसपोर्टेशन उसका पचास रुपये खर्च, उसने बोला सर दो सौ रुपये का खर्चा हुआ है, दो सौ रुपये का रिम्बर्स करा दिया। क्या रियल फैक्ट देखने जाएंगे? नहीं जाएंगे सब छोटी छोटी चीज़ों के लिए। तो मतलब क्या कहने का मतलब यह है कि अकाउंट्स एविडेंस और वाउचर्स के बेस पे बनता है, जो कि हंड्रेड परसेंट तो एग्जैक्ट नहीं होता। That's why accounting is not fully exact. तो अकाउंट पूरी तरह से एग्जैक्ट नहीं होता है क्योंकि वो डॉक्यूमेंट और उसके बेस पे चलता है, एस्टिमेटेड पॉसिबिलिटीज के बेस पे चलता है, रियल नहीं होता, एक्चुअल नहीं होता। ठीक है, तो इसलिए बोला बोलते हैं कि accounting is not fully exact, पूरी तरह से करेक्ट नहीं है। तो पहला तो ये हो गया कि कमी। दूसरी कमी देखो, accounting does not indicate the realisable value. देखो क्या होता है अकाउंट, हम आगे प्रिंसिपल पढ़ेंगे, वो कहता है historical cost principle, third chapter में आएगा। मतलब अकाउंटिंग के लिए प्रिंसिपल ये है कि हम कोई भी एसेट्स अगर खरीदते हैं तो जिस वैल्यू पे खरीदा उस वैल्यू पे लिखेंगे और एक एस्टिमेटेड बेस पे डेप्रिसिएशन लगाएंगे। मार्केट वैल्यू के हिसाब से हम बार बार चीज़ों को चेंज नहीं करेंगे। मतलब हम बुक में बुक वैल्यू लिखते हैं, मार्केट वैल्यू नहीं लिखते। पर क्या ये सही है? तो बोलेंगे नहीं सर हमें तो मार्केट वैल्यू लिखनी चाहिए क्योंकि जो मार्केट में वही हमारी वैल्यू होनी चाहिए, पर हमारी तो अलग है, तो ये गलत है, पर रूल यही है, तो ये कमी बन गई। तो ये क्या है कि ये प्राइस लेवल चेंज को शो नहीं करता, तो does not indicate the reliable value, reliable value को शो नहीं करता क्योंकि ये कौन सी वैल्यू लेके चलता है, हिस्टोरिकल कॉस्ट लेके चलता है, हिस्टोरिकल कॉस्ट लेके चलता है। ठीक है, तो इसलिए ये पूरी तरह से एग्जैक्ट नहीं है। तो ये एक दूसरी कमी की रिलायबल वैल्यू। दूसरा तीसरा क्या है, अगला है जब वो हिस्टोरिकल कॉस्ट लेके चल रहा है, ओरिजिनल कॉस्ट लेके चल रहा है, तो वो प्राइस लेवल चेंज को शो नहीं कर रहा, तो लिखा इग्नोर the price level. देखो accounting statement are prepare on historical cost, देखो हिस्टोरिकल कॉस्ट पे जाता है, ओरिजिनल कॉस्ट पे। However value of money is bounded to change from the time to time, as a result figure given the financial statement ignore the price level change. तो प्राइस लेवल चेंज को शो नहीं कर रहे हैं। तीसरी कमी होगी। चौथा क्या है, इग्नोर the qualitative information. भाई साहब क्वालिटी को तो रिकॉर्ड करता ही नहीं है। जैसे मैंने एक शर्ट खरीदा तो ये नहीं लिखेगा कि शर्ट की बहुत अच्छी क्वालिटी है, बस कितने का वो खरीदा। लेबर काम करते हैं दस, दसों की सैलरी लिखेगा, ये नहीं लिखेगा कि इसकी ये बहुत अच्छा काम करता है, एफिशिएंट है और ये बेकार है। बट ऐसी गलत है ना, क्वालिटी भी तो दिखानी चाहिए, तभी तो पता चलेगा कि ये वाला बंदा अच्छा है, ये वाला खराब है। तो एक ये कमी है इसके अंदर अकाउंट financial accounting के अंदर, is does not indicate indicate the qualitative element. ये क्वालिटेटिव एलिमेंट्स को रिकॉर्ड नहीं करता क्योंकि हमने डेफिनेशन में पढ़ा कि accounting only only record monetary transaction, सिर्फ मनी के टर्म को लिखता है, क्वालिटी को नहीं। मैंने बेसिक स्टार्टिंग में बताया था। तो इसकी एक ये कमी है, तो ये चौथी कमी हो गई।
अब पांचवी है affected by window dressing. What is window dressing? Window मतलब सफाई, ड्रेसिंग मतलब सफा चमका दो। विंडो मतलब खिड़की, विंडो सफाई करो यार, विंडो खिड़की चमकाना धोना ये नहीं है भाई साहब। विंडो ड्रेसिंग का मतलब होता है, मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ। आप कभी किसी नई जगह पे जाते हो, कोई घूमने गए सपोज, तो जब आप घूमने जाते हो ना तो आपको क्या करते हो, कोई भूख भूख लगती है, कुछ खाना, तो आप देखते हो रेस्टोरेंट कौन सा बाहर से बढ़िया दिख रहा है, क्योंकि हमें तो पता नहीं कि कौन सा अच्छा है, कहाँ खाना अच्छा मिलता है, कहाँ खराब मिलता है। तो हम यही देख के चूज करते हैं कि जो बाहर से अच्छा दिखेगा वहाँ खाना अच्छा होगा। नॉर्मल जो ह्यूमन वो होता है साइकोलॉजी, हम यही करते हैं। तो देखते हैं कि अच्छा ये वाला अच्छा दिख रहा है, फिर हम घुसते अंदर, फिर खाते हैं और फिर उसको बहुत अच्छी से अच्छी गालियाँ देते हुए बाहर निकल जाते हैं, खाना खराब होता है तो गाली दे देते बाहर चले जाते हैं, यार क्या बनाया ये वो गाली, ठीक है ना। तो क्या था वो आपको अट्रैक्ट करने के लिए उसने बाहर से तो बहुत बढ़िया बना रखा था, पर अंदर से अलग था, अंदर से कुछ और ही था। That is window dressing, मतलब जितना आप हो उससे ज़्यादा खुद को रिप्रेजेंट करना। तो अकाउंट में भी ऐसा होता है, अकाउंटेंट आप ही का है, अकाउंटिंग वही बना रहा है, तो इस हिसाब से वो अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को बनाते हैं कि दिखने में आपका बिजनेस बहुत ही ब्रॉड, बहुत अच्छा लगता है, लेकिन अंदर से खोखला होता है। तो ये विंडो ड्रेसिंग से इफेक्टेड होता है। देखो अगर आपने न्यूज़ सुनी होगी, कोई बिजनेस एकदम से चमकता दिखता है और एकदम से गिर के डूब जाता है, तो वो क्या कर रहा होता है, लोगों को बेवकूफ़ बना रहे होते हैं, अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऐसी दिखा रहे होते हैं कि आपके पास बहुत सही चल रहा है, लेकिन एक्चुअली मैंने जैसे एग्जाम्पल समझाता हूँ आपको। सपोज एक बंदा है, उसने एक दुकान खोली, ठीक है, और घर उधर से अपना घर बेचा और एक उसके बगल में एक और बड़ी दुकान खोल दी अपनी, फिर उधर से बैंक से लोन लिया और एक और तीसरी दुकान, चल नहीं रहा पर एक और तीसरी दुकान खोल दी, फिर और एक जगह से उधार लिया, फिर चौथी दुकान खोल दी, वहाँ सब कंगाल हो रखा, इधर चार दुकान खोल दी, सब लोग यार बहुत बिजनेस चलता है इसका, तो एक के बाद एक दुकान खुले जा रहा है, और एक दिन ऐसा है कि चारों पे शटर लग गया। तो वो लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा था ऐसा कि मैं बहुत बड़ा हूँ, बहुत बड़ा हूँ, पर एक्चुअली वो अंदर से खोखला था, कर्जा में था। विंडो ड्रेसिंग है वो, रिप्रेजेंट खुद को ज़्यादा करना। तो अकाउंट्स में भी ऐसा होता है कि कुछ बिजनेस अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को इस हिसाब से रिप्रेजेंट करती है कि दिखने में वो बहुत बढ़िया लगता है, बट एक्चुअल में वो ऐसा होता नहीं है। That is affected by the window dressing. तो ये सब अकाउंटिंग की कमी है। देखो ये चार लेक्चर हो चुके हैं और ये आपका chapter first introduction to accounting खत्म होता है। तो I hope आप लोगों को मेरे साथ मजा आया होगा पढ़ने में, और अगर मजा आया तो प्लीज़ वीडियो पे कमेंट कर दे, लोगों के साथ शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ, वो भी इस चीज़ों को पढ़ पाए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट किसी चैप्टर के साथ। Bye bye.